हाय फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं पिछले कुछ समय से हिजाब कंट्रोवर्सी चल रही थी, जिस पर कई bollywood स्टार्स ने अपनी राय भी रखी। और अब जब कर्नाटक हिजाब विवाद पूरी तरह से शांत होने को है तो Twinkle Khanna ने इसमें एंट्री मारी है। ट्विंकल हर बात पर अपनी राय खुल कर रखती हैं और इस बार Twinkle Khanna ने हिजाब पर कुछ ऐसा कह दिया जिस पर कुछ लोगों को हंसी आई और कुछ लोगों को हैरानगी भी हुई। Twinkle Khanna ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि बुर्का, हिजाब या फिर घूंघट ने किसी न किसी तरह से धार्मिक और संस्कृति निर्माण में अपना योगदान दिया है। हालांकि मैं यहाँ किसी भी तरह के पर्दे के पक्ष में नहीं हूँ, चाहे वो घूंघट हो या फिर हिजाब हो। ये महिलाओं पर ख़ुद पर डिपेंड करता है कि वो किसी भी दबाव में आए बिना और किसी की भी साइड लिए बिना खुद ये फ़ैसला करें। पर यहाँ ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि कुछ धार्मिक नेताओं ने इस बारे में बात ज़रूर की थी कि कैसे हिजाब मर्दों को लेडीज़ की तरफ अट्रैक्ट होने से रोकता है, और इस पर मुझे हंसी आ गई और ये लाजमी भी है। अगर वो इस तरह के मुद्दे पर ऐसे ही बात करते हैं तो ये साइड पर हो जाएं और जो कॉमेडियन हैं उन्हें अपनी जगह दे दें, वो बात करें, क्योंकि इन्होंने इस मुद्दे पर जो बात कही है वो कॉमेडी से कम नहीं है। क्या आपने कभी भी किसी भी मर्द को देखा है किसी लेडी को ये कहते हुए कि वाओ आज तुम्हारा सर कितना हॉट लग रहा है, और फिर इसके जवाब में कोई लेडी ये कहे कि ओ thank you darling, मैं कोशिश करूँगी कि मेरा सर इसी शेप में रहे और इसका साइज़ ना बढ़े। आपको बता दें यहाँ कुछ नेताओं ने हिजाब को धार्मिक रंग देने की कोशिश की थी। हिजाब मामला कर्नाटक के कॉलेज से शुरू हुआ था और फिर ये पूरे देश में फैल गया था। ये काफ़ी सीरियस मुद्दा था। कुछ लड़कियों ने शिकायत की थी कि उन्हें कॉलेज में हिजाब पहनकर एंट्री नहीं दी जा रही है, जिस पर कॉलेज ने ये कहा कि कॉलेज में एक ड्रेस कोड है और उसी ड्रेस कोड में ही सभी को एंट्री दी जाएगी, जिस पर फिर देश में बहुत बड़ा हंगामा भी हुआ। पर अब ये मामला पूरी तरह से शांत हो चुका है।